नमस्कार दोस्तों मैं निम्बा पाटिल आपके लिए लेके आया हूँ यूट्टूब पे हेल्प संटर करके एक चैनल इस चैनल को सब्सक्राइब करें निचे दिएगे इस सब्सक्राइब बटन को दबाके ऊपर दिएगे बेल आइकोन को भी दबा लीजी इससे हमारे आने से लॉगिंग किया हो तो आप गूगल में सेर्च करोगे गूगल वेबसाइट करके तो यह ओप्शन ओपन हो जाएगा क्येट न्यू पे हम जाते हैं तो पहले ही ओप्शिंस को हम सिलेट कर लेते हैं उसके बात आने बाला व्यूव आपके सामने इसा होगा जो चाहिए नीम आप सिलेट कर सकते हो और अपने प्रिडिसाइड जो नेम आपने डिसेड किया वो डाल सकते हो अवेलेबल होगा तो एगरी एकसेप्ट हो जाएगा यह तो आपको यूनीक नेम उसका आपको सोचना पड़ेगा अभी यह नेम एप्रूड नहीं बोल रहा है मतलब यह नेम से पहले ही वेबसाइड बनी हुई है तो इसके लिए हम कुछ अलब सा नेम इसमें डालके वर्डिंग डालके आगे हम क्रियेट पे चले जाते हैं कि विद्टिने सेसेकिन आप अपनी वीबसाइड जूगल में बना पाऊंगे यह आवरी एक्च्ट्वी विए आपके वेबसाइड का इसमें आप एडिट कर सकते हो इसकी थी इसके कंटेंड को आप रिप्लेस कर सकते हो मैंनेुा रेडिमेट कंटेंड लिया हुआ है तो आप उसी content को हटा के अपना content type कर सकते हो, images उसमें लगा सकते हो, यह theme मैंने soccer का select किया है तो आप दूसरा theme select कर सकते हो, जैसे हम save करते हैं इसको, तो जो आपने editing किया वो save हो जाएगा, उपर header में आपको बहुत सारे options दोते हैं इस website को सजाने के लिए और बेहतरिंग बनाने क के लिए, इसमें आपको insert है, table है, layout है, help करके है, इसमें आपको जो चाहिए options में आप जाके, अपने website का view, change, layout, change कर सकते हैं, इसमें आपको यह सब save करने के बाद, आप जैसे ही और setting में जाते हो, share में, जैसे इस website कब share करते हो publicly, तो यह उसका link है, और नीचे option से change भी आप इसको कर सकते हो publicly, और आप इसको publicly नहीं करना चाहते हैं, तो आप वो भी कर सकते हो, private, इसको रखना चाहते हैं, वो भी कर सकते हो, नब आप Gmail से आप ही logging करो, तो आप ही विजिट कर पाओगे, तो आप अपनी खुद की वेपसाइट विदिनी मिनिट आप बना सकते हो थैंक्स पर वोचिंग